Hello guys, welcome to my channel, आज की वीडियो है World Wide Day, वेब यानी www के मुख्य गट को पर www के मुख्य रूप से निमलिकित गटक होते हैं जिन पर इसे आश्रीत रहना पड़ता है पहला है वेब सर्वर, यह 30 छालिक कम्प्यूटर होता है जो सूचना को वेब साइट के रूप में रखता है कम्प्यूटर इंटरनेट से जुडा होता है और यह गराख को आवशक सूचना की पूर्ती करता है यह मूल रूप से वह स्थान है, जहांवास्तविक वेबसाइट बनाई, स्टोर और अक्सस की जाती हैं दूसरा है वेबसाइट और वेबपेज, www में प्रतेक सूचना एक विसेज डोकुमेंट के रूप में स्टोर होती है इस document को वेब-page कहते हैं कई संबंदित वेब-page एक website बनाते हैं आतहे हैं एक website में बहुत से webpage हो सकते हैं एक website के webpage अपेंजों से link रखते हैं और ये link hyperlink कहलाते हैं hyperlink पर क्लिक करने से इससे जुड़ा page पर दर्शित हो जाता है website web server में store होती है प्राथना करने पर वेब करने पर वेब सर्वर वेब साइट की एक कोपी ग्रहा के कम्प्यूटर पर भेज देता है। तीसरा है हाइपर लिंक और हाइपर मेडिया वेब साइट्स आमतोर पर हाइपर लिंक दवारा जुड़ी होती हैं। एक hyperlink, text या image का एक टुकड़ा या हिस्सा होता है, जो समबंदपेज को लोड करता है. Hyperlink के उपर करसर लाने पर हाथ के आकार का करसर दिखाई पड़ता है, जबकि सामाने text में ऐसा नहीं होता. Hypermedia कई माध्मों जैसे धवनी, animation, movie आधी से लिंग करता है. Hypermedia वी भिनमीडिया जैसे एक सिंगल फाइल, sound, graphics, animation और text का समू होता है. चोथा है Hypertext Markup Language, यह एक प्रोग्रामिंग भाषा है, जिसका परियोग वेब पेजों को बनाने और लिंक करने के लिए किया जाता है. HTML सबसे सरल प्रोग्रामिंग भाषाओं में से एक है, जिसे सीखना बहुत आसान होता है. पाचमा है Web Browser, यह है एक application software है, जिसे Hypertext Document या वेब पेजों को संग रह करने और परदर्शित करने के लिए डिजाइन किया गया है.